Hello student, I am Suraj from Varanasi. Board exam को बेहतर बनाने के लिए मैंने समय के अनुसार आपके कोर्स प्रारंभ कर दिया है कि किस समय पर कौन सा विषय और किस क्लास का चलेगा। आपसे हैम्बल रिक्वेस्ट है कि इसकी जानकारी पाने के लिए इस आई बटन पर क्लिक करके जान सकते हैं। प्रतिदिन वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
हेलो स्टूडेंट, आज आपको हम physics में वैद्युत बल रेखा के विषय में पढ़ाएंगे। कल हम लोग वैद्युत क्षेत्र तक कवर कर लिए हैं, आज उसके आगे हम लोग वैद्युत बल रेखा तक शुरू करने वाले हैं। ठीक, चलिए देखते हैं क्या होता है वैद्युत बल रेखा। तो वैद्युत क्षेत्र के चारों तरफ खींची गई रेखा जो वैद्युत क्षेत्र को लगातार प्रदर्शित करती है। तो पहली बात, वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र है मतलब कोई वैद्युत क्षेत्र ये है, इसके चारों तरफ ये जो रेखा खींची गई है, ये जो रेखा खींची गई है, ये जो रेखा खींची गई है, यही रेखा कहलाती है वैद्युत बल रेखा। तो किसी भी वैद्युत क्षेत्र के, पहली बात वैद्युत बल रेखा नाम से ही स्पष्ट है, वैद्युत, वैद्युत बल रेखा रहेगा तो वैद्युत क्षेत्र के चारों तरफ। अगर ये बोल देता चुंबकीय बल रेखा तो चुंबकीय क्षेत्र के चारों तरफ, जब चुंबक पढ़ाएंगे तब उसमें पढ़ेंगे। तो वैद्युत क्षेत्र के चारों तरफ खींची गई रेखा जो विद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित करती है, विद्युत, विद्युत क्षेत्र को दिखाती है, वही रेखाएं कहलाती है वैद्युत बल रेखा। तो विद्युत क्षेत्र के चारों तरफ खींची गई रेखाएं वैद्युत बल रेखाएं कहलाती हैं। वैद्युत बल रेखाओं का कार्य है वैद्युत क्षेत्र को प्रदर्शित करना, दिखाना। ठीक, समझ आया? अब ये धनावेश, कोई आदमी है ना, जैसे आप चलते होंगे स्कूल से तो घर आते होंगे, घर से चलते होंगे तो स्कूल जाते होंगे, तो वैसे ही जो वैद्युत बल रेखा है उसका स्कूल है धन और उसका घर है ऋण। तो ये धन आवेश से चल के ऋण आवेश पे समाप्त होता है। कहां से चलता है? धन आवेश से देखो स्टार्ट हुआ है और निकल निकल के कहां गया है? ऋण आवेश। देख रहे हो ये तीर की डायरेक्शन, धन से निकला ऋण के पास गया, नीचे से देखो धन से निकला ऋण के पास गया। तो इसका स्कूल है धन और इसका घर है ऋण। तो धन आवेश से निकलता है और ऋण आवेश पर समाप्त होता है। ठीक, अगला हेडिंग देखते हैं क्या है। तो देखते हैं अब वैद्युत बल रेखाओं के गुण। ये वैद्युत बल रेखा, कोई आदमी पैदा होता है, संसार में जन्म लेता है, तो उसका कुछ सहूर आचरण होता है, कुछ उसके गुण होते हैं, कुछ उसके में अवगुण होते हैं। जैसे आप ही होंगे, कुछ आपके अंदर गुण होगा, कुछ अवगुण होगा, कुछ आपके अंदर सहूर होगा, कुछ बेसहूरता होगी। तो वैसे है वैद्युत बल रेखा के अंदर। देखिए हमारे बातों पर ज्यादा ना जाएं आप लोग, मैं ऐसे ही पढ़ाता रहता हूँ कार्टून के साथ। तो देखिए वैद्युत बल रेखा होता क्या है।
तो ये धन आवेश से चलकर ऋण आवेश पे समाप्त होती है। पहले ही आपको बता दिया, धन आवेश से चलेगा और ऋण आवेश पे समाप्त होगा, दिखा दिया। तो ये कहां से चलता है? इसका स्कूल है धन आवेश और इसका घर है ऋण आवेश। ठीक, इतना समझ आ गया। अब दूसरी हेडिंग है, ये रेखाएं खींची हुई लचकदार डोरी की तरह सिकुड़ने का प्रयास करती हैं। देखते हैं, इसी कारण जो विपरीत आवेश होते हैं वो आकर्षित होते हैं। देखते हैं आप लोग, कोई लचकदार डोरी, अगर दो डोरियां हैं, मान लीजिए मैं आपको चित्र दिखाने का प्रयास करता हूं, देखिए इधर जगह है, अगर दो डोरी है, मान लीजिए एक डोरी ये है और एक डोरी ये है, अगर दोनों लचकदार है, मतलब लचकदार मतलब ढीली ढाली है, आराम से इधर उधर एक दूसरे के साथ मिलजुल सकती है, आ जा सकती है, तो ये इसके पास आ सकता है और ये इसके पास आ सकता है। तो ऐसे ही आवेश होता है, वैद्युत बल रेखा होता है, एक धन आवेश वाली वैद्युत बल रेखा होगी, एक ऋण आवेश वाली वैद्युत बल रेखा होगी। तो क्या होगी, ये दोनों एक दूसरे के लचकदार होते हैं, आपस में मिलजुल सकते हैं, तो इसी कारण धन आवेश और ऋण आवेश एक दूसरे को चपकते हैं, क्या होते हैं, आकर्षित करते हैं। तो क्या है फिर समझेंगे, ये रेखाएं खींची हुई लचकदार डोरी की तरह सिकुड़ने का प्रयास करती हैं, इसी कारण विपरीत आवेशों में आकर्षण होता है। हमको लग रहा है कि आपको अच्छे समझ में आ चुका होगा। फिर तीसरी हेडिंग है, दो वैद्युत बल रेखाएं, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बता दे रहे हैं। दो वैद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को कभी काटती नहीं है। अगर क्यों नहीं काटती है, प्रश्न ये आता है। अगर दो वैद्युत बल रेखाएं मान लीजिए ऐसे ऐसे काट देती हैं, मान लीजिए दो वैद्युत बल रेखाएं हैं एक दूसरे को काट देती हैं, तो वहां पर जो वैद्युत क्षेत्र की दो दिशा हो जाएगी, एक ऐसे हो जाएगी, एक ऐसे हो जाएगी, दो दिशा हो जाएगी ना। लेकिन यह कभी संभव है? एक ही, एक ही समय में आप दो जगह जा सकते हैं, या तो एक जगह जाएंगे फिर बाद में दूसरी जगह जाएंगे। तो ऐसे ही जो वैद्युत बल रेखा होती है एक दूसरे को कभी काटती नहीं है, क्योंकि अगर काट देगी तो वहां पर वैद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं होंगी और यह कभी संभव नहीं है एक ही समय में वैद्युत क्षेत्र की दो दिशाएं होना। तो इसीलिए एक समय में एक ही वैद्युत बल रेखा होता है, वो कभी एक दूसरे को काटता नहीं है। अब चौथा हेडिंग क्या है, वैद्युत बल रेखा किसी बिंदु पर खींची गई रेखा, विद्युत बल रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई रेखा उस बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करता है। मतलब वैद्युत बल रेखा है, ये मान लीजिए वैद्युत बल रेखा है, इसी पर कोई स्पर्शी ऐसे खींच दिया जाए, स्पर्श करता हुआ बढ़ जाए, तो अगर वैद्युत बल रेखा पर कोई स्पर्शी खींचेंगे तो वो किसकी दिशा को व्यक्त करेगा, वैद्युत क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करता है। तो वैद्युत बल रेखा पर वैद्युत बल रेखा के किसी भी बिंदु पर अगर स्पर्शी रेखा खींच दी जाती है तो वह वैद्युत क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करता है। ठीक, अब देखिए पांचवा पॉइंट, वैद्युत बल रेखाएं जहां से चलती हैं और जिस जगह पर मिलती हैं वे दोनों स्थान पृष्ठ के लंबवत होते हैं। मतलब वैद्युत बल रेखा जहां से चलती है, वैद्युत बल रेखा जहां से चलती है और जहां पे उसे जाना है, जहां पे उसे मिलना है, वे दोनों स्थान क्या होते हैं, पृष्ठ के लंबवत होते हैं। मान लीजिए वैद्युत बल रेखा यहां से चली और इसको जाना है यहां, इसको जाना है, इसको जाना है मान लीजिए यहां, तो एक दूसरे ये क्या होंगे, पृष्ठ के लंबवत होंगे। वैद्युत बल रेखा जहां से चलती है, ये इसको मत देखिएगा, वैद्युत बल रेखा जहां से चलती है और जहां पे उसे जाना रहता है, जहां पर जाना रहता था, जिस जगह पे वो मिलती है, वे दोनों पृष्ठ के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं। ये पांचों पॉइंट आपको ध्यान में रखना होगा, कभी-कभी ये लॉन्ग क्वेश्चन में आ भी सकता। अब देखिए आता है कूलाम के नियम का सदिश स्वरूप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा जाता है। तो पहली बात कूलाम का नियम है, तो दो बिंदु आवेश Q1 और Q2, तो मान लिया दो बिंदु आवेश Q1 और Q2 रखे हुए हैं, इनकी बीच की दूरी R है, इनके बीच की दूरी R है। अब क्या है, दो आवेश बिंदु आवेश है Q1 और Q2, वो बहुत वो दूरी पर रखे हैं, उनके बीच की दूरी R है। तो क्या है, ये जो पहला आवेश है ये बल लगाएगा इधर की तरफ और दूसरा बल लगाएगा इधर की तरफ, क्योंकि दोनों प्लस आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे अर्थात दूर ढकेलेंगे। तो पहला बल लगाएगा दूसरे पे और दूसरा बल लगाएगा पहले पे। तो दूसरा जब बल लगाएगा पहले पे तो लिखा जाएगा एफ वन टू, मतलब बल है पहले पर दूसरे के कारण, फोर्स ऑन वन है due to two, force on मतलब पहले पर बल है दूसरे के, के कारण। अब एफ टू वन यहां लिखा गया मतलब दूसरा बल लगा रहा, दूसरे पर बल है पहले के कारण, तो force on two due to one मतलब दूसरे पर बल है पहले के कारण। ठीक, अब समझ में आ गया इतना। अब इसको हम लोग लिखते हैं एफ वन टू बराबर एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two, E one two लिख रहे हैं तो इनके बीच की दूरी आर वन टू हो जाएगी, तो आर स्क्वायर होता है तो आर वन टू का स्क्वायर एन टू जब वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो यहाँ पर एक यूनिट वेक्टर का गुणा करते हैं, आर वन टू लिखेंगे। बल एक सदिश राशि है तो सदिश के ऊपर सदिश लिखने का एक तरीका होता है यहाँ पर वेक्टर चिन्ह खींचना। तो एफ वन टू बराबर एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटे आर वन टू का square into R one two cap, ये पहला समीकरण है। फिर दूसरा एफ टू वन मतलब दूसरे पर बल लगेगा पहले के कारण, तो force on two due to one, तो इसको कैसे लिखेंगे one upon four pi epsilon zero Q one Q two. अब वहां पर दूरी आर वन टू लिखे तो वहां पर are to one लिखेंगे, तो are to one का स्क्वायर एन टू यहाँ पर यूनिट वेक्टर का लिखेंगे आर टू वन कैप, इसको कैप पढ़ते हैं बाबू, तो are to one cap. अब देखना है ये आर वन टू और are to one एक दूसरे के विपरीत है ना, ये वन टू है ये टू वन है, मतलब आर वन टू को लिखना है तो माइनस साइन लगा के are to one के बराबर लिख सकते हैं। तो R one two is equal to minus of R two one, इतना समझ आया। तो अब देखते हैं क्या है, ये समीकरण एक है ये समीकरण दो है, तो एफ वन टू बराबर क्या हो जाएगा एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटे are to one का स्क्वायर, क्योंकि आर वन टू बराबर are to one है, माइनस ऑफ are to one है, तो are to one के स्क्वायर इंटू यहाँ पे यूनिट वेक्टर की जगह पे हम लोग क्या लिख देंगे, minus R two one cap. अब ये पूरी वैल्यू क्या है, एफ टू वन के बराबर, लेकिन ये माइनस साइन नहीं है, तो माइनस आगे निकाल के ये पूरी वैल्यू एफ टू वन के बराबर लिख सकते हैं। तो हम लिख सकते हैं एफ वन टू बराबर minus of F two one. एक बार फिर से देख लीजिए, पहले क्या करेंगे, एफ वन टू का मान निकालेंगे, एक बटा four pi epsilon zero Q one Q two बटे आर वन टू का स्क्वायर गुणे आर वन टू का समीकरण एक, फिर F two one, one upon four pi epsilon zero Q one Q two बटे are to one का स्क्वायर गुणे are to one cap. अब चूंकि जान रहे हैं आर वन टू कैप बराबर minus of R two one cap की हो जाएगा, क्योंकि दूरी क्या है एक दूसरे के अपोजिट है, तो minus R two one cap हो जाएगा। तो यहाँ पर पहले समीकरण में आर वन टू की जगह पे minus R two one cap लिख सकते हैं और आर वन टू स्क्वायर की जगह are to one का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो are to one का स्क्वायर गुणे minus R two one cap लिख सकते हैं। तो ये पूरी वैल्यू किसके बराबर है, इस एफ टू वन के बराबर। देखिए ऊपर भी वही चीज है, लेकिन ये माइनस मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, तो माइनस को बाहर निकालेंगे और लिख देंगे इस पूरे को मैटर को एफ टू वन, तो एफ वन टू बराबर minus of F two one. ये समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आएगा तो कमेंट में कर देंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे तो एक बार और समझा दिया जाएगा। ठीक, अब आता है कूलाम के नियम को सदिश स्वरूप में क्यों लिखा जाता है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है, क्यों इसको लिखा जाता है। पहली बात तो देखेंगे दोनों आवेशों पर लगने वाला बल बराबर तथा विपरीत होता है। देख रहे हैं एफ वन टू है और माइनस एफ टू वन है, जो बल लग रहा है वो बराबर मात्रा में है लेकिन विपरीत है, मतलब एक ऐसे लगेगा तो एक ऐसे लगेगा, ठीक, एक अगर आगे जाएगा तो एक पीछे आएगा, एक दूसरे के विपरीत लग रहा है। तो दोनों आवेश पर, आवेश पर जो लगने वाला बल है वह बराबर किंतु क्या होता है, विपरीत होता है। इसी प्रकार यह न्यूटन के तृतीय नियम का पालन करता है। तृतीय नियम न्यूटन का जानते हैं आप लोग? नहीं जानते तो हम बता दे रहे हैं। न्यूटन का जो तृतीय नियम होता है वो होता है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। क्रिया प्रतिक्रिया क्या होता है, मतलब अगर समान दिशा में क्रिया होगी तो उसके विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। अगर ऐसे नहीं समझ आ रहा है तो अगर आप दीवाल है, दीवार को जितनी तेज से आप मारेंगे उतनी तेज से ही दीवार आपको झटका देगी। मतलब आप क्रिया कर रहे हैं दीवार पे तो दीवार आपके खिलाफ प्रतिक्रिया व्यक्त कर रही है। तो वैसे ही क्या है, बल इधर से समान लग रहा है लेकिन विपरीत लग रहा है, तो यही क्रिया प्रतिक्रिया है। विपरीत विपरीत अगर हो रहा है काम तो वहां पर न्यूटन का तृतीय नियम लगता है। तो ये जो दोनों आवेश पर जो लगने वाला बल है यह न्यूटन के तृतीय नियम का पालन करता है। ठीक, अब दूसरा क्या है, दोनों आवेश Q1 व Q2 को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश, अनुदिश माने एलांग, तो दोनों आवेश Q1 व Q2 को मिलाने वाली रेखा पर जो लगने वाला बल है, बल इस पे दो लग रहा है, F12 और F21, वे परस्पर क्या होते हैं, विपरीत होते हैं, अर्थात स्थिर वैद्युत बल केंद्रीय होता है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो दोनों आवेश Q1 और Q2 का जो बल लग रहा है F12 और F21, वह क्या है, विपरीत है। इसका मतलब हुआ कि जो स्थिर वैद्युत बल है, मतलब जो कुलम्बियन फोर्स है, कुलाम का जो बल है वह केंद्रीय होता है। केंद्रीय मतलब केंद्र की तरफ उसकी दिशा होती है। अभिकेंद्रीय बल का नाम सुने हैं ना, अभिकेंद्रीय बल क्या होता है, केंद्र की तरफ उसकी दिशा होती है ना, बल की, बल की जो दिशा होती है केंद्र की तरफ, तो वैसे ही ये केंद्रीय बल है। स्थिर वैद्युत बल अर्थात कुलाम्बिक बल एक केंद्रीय बल होता है। ठीक, अब देखिए वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के विषय में हम लोग जानेंगे। आप लोग वैद्युत क्षेत्र तो कल का जान ही चुके हैं, जो नहीं देखा है वीडियो वो जाके देख ले, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा। अब देखेंगे हम लोग वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो पहले हम लोग सूत्र देखेंगे, सूत्र से ही हम लोग परिभाषा उत्पन्न करेंगे। तो इसका सूत्र होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ई से दिखाया जाता है, ई बराबर सूत्र होता है एफ बटे क्यू, एफ बटे क्यू सूत्र लिखा हुआ है। क्यू माने क्या है, पहले सबका अर्थ जान जाइए इसमें। ई क्या है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, एफ क्या है, वैद्युत बल, और क्यू क्या है, आवेश। ये कैसा आवेश है, परीक्षण आवेश, टेस्ट चार्ज है। तो आवेश पे क्या लग रहा है, बल। तो आवेश पर लगने वाला बल ही वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। तो इसको देखेंगे तो एकांक परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। इसे ई से प्रदर्शित करते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, ई से, पहले बता दिया। अब ई के ऊपर देखना है वेक्टर लगा है, अर्थात ये एक सदिश राशि है, और यह तो ऐसे ही वेक्टर है, सदिश राशि है, सदिश अदिश कल का मैं बताया हूं। तो फिर से एक बार देख लिए, एकांक परीक्षण आवेश पर, परीक्षण आवेश क्यों है, उसी पर बल लग रहा है ना यफ, तो एकांक परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, ई से, और यह एक सदिश राशि होती है। अब देखिए इसका हम लोग मात्रक जानेंगे, मात्रक क्या होता है। तो देखिए मात्रक क्या होता है, ई बराबर अभी आप लोग जाने F by Q, F by Q जाने हैं। एफ क्या होता है, बल, बल को कहते हैं न्यूटन, बल का मात्रक जो होता है न्यूटन। क्यू माने आवेश, आवेश का होता है कुलाम, तो ऊपर न्यूटन नीचे कुलाम, तो न्यूटन अब बटे कहते हैं प्रति, न्यूटन प्रति कुलाम। अगर इसको शॉर्टकट में इंग्लिश में लिखना चाहे, न्यूटन को एन से दिखाएंगे, कुलाम को सी से, तो न्यूटन प्रति कुलाम, एन प्रति सी। अब आता है विमा डायमेंशन। विमा क्या होगा, तो विमा क्या होता है, वेक्टर ई बराबर वेक्टर एफ बाई क्यू। तो बल की जो विमा है वो मैं कल के वीडियो में बताया था, जो बल की विमा होती है वो होती है क्या, M L T power minus two, M L T power minus two होती है। अब क्यू को लिखते हैं हम लोग I T, तो क्यू की जो बीमा होगी वो हो जाएगी आई माने ए टी, तो इसको लिख देंगे M L T power minus two अब बटे ए टी। तो ये टी ऊपर जाएगा तो माइनस दो है, नीचे जाएगा तो माइनस हो जाएगा तो जुड़ जाएगा, तो एम एल टी के पावर माइनस थ्री ए के पावर माइनस वन, ये समझ में आएगा इसका बीमा। अब ऊपर मैंने एक शब्द लिखा था परीक्षण आवेश, कुछ बच्चे परीक्षण आवेश का अर्थ नहीं समझ पा रहे होंगे, तो परीक्षण आवेश के विषय में बताएंगे। एक ऐसा आवेश जिसका स्वयं का कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं होता है। देखिए जहां भी आवेश रहता है तहां वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, होता है ना। तो ऐसा आवेश जिसका स्वयं का कोई वैद्युत क्षेत्र ना हो, आवेश जहां भी रहेगा वो स्वयं का वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, लेकिन ऐसा आवेश जिसका स्वयं का कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं होता है, जिसका स्वयं का कोई वैद्युत क्षेत्र न हो, अर्थात वह दूसरे के वैद्युत क्षेत्र पर आश्रित हो, उसी को कहते हैं परीक्षण आवेश। तो फिर से एक बार समझ लीजिए, ऐसा आवेश जिसका स्वयं का कोई वैद्युत क्षेत्र न हो, जो दूसरे के वैद्युत क्षेत्र पे आवेशित, आश्रित हो, वही कहलाता है परीक्षण आवेश। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब न किए हों सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।